पहले ओवर की पहली गेंद, right arm over the wicket. Sip Dawoodi deep mid wicket boundary line के ऊपर, wide is long on boundary line के ऊपर भवेश जाधव। नौ खिलाड़ी सर्कल के अंदर, दो खिलाड़ी सर्कल के बाहर। बल्लेबाज रईस कादरी के लिए। पहली गेंद इस बार इनसाइड आउट स्ट्रोक खेलने का ज़रूर प्रयास किया गया था बल्लेबाज रईस कादरी की ओर से। गेंद चली गई सीधे विकेट कीपर हिनल गरासिया के दस्तानों में। एक अच्छी फील्डिंग की सजावट की है मिडॉन के ऊपर नितेश माले, एक्स्ट्रा कवर के ऊपर विशाल बामने, मिड ऑफ़ के ऊपर शंभू राठौड़, पॉइंट के ऊपर चंद्रेश थोराट, शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर दीपेन। इस बार शॉर्ट गेंद ज़रूर थी वहाँ पर ऑफ़ साइड के ऊपर स्ट्रोक को खेलने का प्रयास ज़रूर किया गया। बल्लेबाज रईस कादरी की ओर से रन लेने की कोई गुंजाइश नहीं, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, डॉट गेंद। पारी का ये प्रारंभिक ओवर चलता हुआ निर्धारित आठ ओवर का मुकाबला। ठाकुर रॉक्स प्रतीक इलेवन टॉस जीतने के बाद पहले बल्लेबाजी करते हुए इस बार डाउन द ग्राउंड स्ट्रोक को खेला, ज़मीन के समानांतर स्ट्रोक खेला गया था एक्स्ट्रा कवर के ऊपर, मिड ऑफ़ के ऊपर गेंद को फील किया गया वहाँ पर शंभू राठौड़ की ओर से रन लेने की कोई गुंजाइश नहीं। पारी का ये प्रारंभिक ओवर चलता हुआ बल्ले का अंदरूनी हिस्सा ज़रूर लिया था वहाँ पर, मौका ज़रूर था वहाँ पर विकेट कीपर हिनल गरासिया के ऊपर और एक रन इसी के साथ खाता खोला। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज सी वाहिर। रिवर्सिव स्ट्रोक ज़रूर खेला था वहाँ पर, पूरी तरीके से बल्ले पर सजा नहीं पाए, गेंद चली गई सीधे पॉइंट के ऊपर, गेंद को फील किया जाए और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है दो रन। पारी का ये प्रारंभिक ओवर चलता हुआ।
इनसाइड आउट स्ट्रोक को खेलना चाहते थे, वहाँ पर ज़मीन के समानांतर स्ट्रोक को खेला। अच्छी running between the wicket Raees Qadri और शिवाहिर के बीच एक ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर है तीन रन। बहुत ही नफीतुली गेंदबाजी पारी के ये प्रारंभिक ओवर में लालू बद्री की ओर से। एक ओवर की समाप्ति के बाद तीन रन। यादव इस टूर्नामेंट का पहला हैट्रिक लिया था लीग मुकाबले में। पारी का ये दूसरा ओवर अपने कोटे का पहला ओवर लेकर गेंदबाजी के ऊपर भावेश यादव, स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज रईस कादरी। छेड़खानी करने का ज़रूर प्रयास किया गया था। ऑफ़ स्टंप के ऊपर गुजरती हुई गेंद चली गई सीधे विकेट कीपर हिनल गरासिया के दस्तानों में। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, डॉट गेंद। कुछ सलाह मशवरा ज़रूर हुआ है वहाँ पर प्रारंभिक बल्लेबाज शिवाहिर और रईस कादरी ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन की ओर से। इस बीच फील्डर मौजूद है, गेंद को फील करे और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है चार रन। पारी का ये दूसरा ओवर चलता हुआ। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज शिवाहिर। दूर वाले छोर से रिवर्सिव स्ट्रोक खेला इस बार बैकवर्ड पॉइंट बाउंड्री लाइन के ऊपर से गेंद चली गई सीमा रेखा के बाहर छह रन के लिए। शिवाहिर के बल्ले से लगने वाला ये पहला सिक्सर।
इस बार बल्ले के स्टिकर के ऊपर लगी रिवर्स स्ट्रोक खेलना चाहते थे और अच्छा कैच नितेश माले की ओर से विकेट का पतन होता हुआ शिवाहिर कैच आउट होकर पवेलियन की ओर। ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन को लगने वाला यह पहला झटका और जादव को मिलने वाली पहली सफलता। बाज के रूप में नईम ने प्रस्थान किया है विकेट के ऊपर। ड्राइव किया हल्के हाथों से एक्स्ट्रा कवर के ऊपर खिलाड़ी है, गेंद को फील्ड किया जाए नितेश माले की ओर से और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन का जा पहुंचा है ग्यारह रन। एक विकेट के नुकसान के ऊपर पारी का ये दूसरा ओवर चलता हुआ। पावर प्ले अभी भी जारी, नौ खिलाड़ी सर्कल के अंदर, दो खिलाड़ी सर्कल के बाहर। Deep mid wicket wide is long on boundary line के ऊपर बल्लेबाज रईस कादरी के लिए। हल्की सी अपील इस बार, उत्साह ज्यादा विश्वास कम नकार दिया। डॉट गेंद, बिंदी गेंद काउंट की जाएगी। दो ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर है ग्यारह रन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर।
पावर प्ले समाप्त होता हुआ अब फील्डिंग डिस्ट्रिक्शन यहाँ से खुल जाएगा। पारी का ये तीसरा ओवर और अपने कोटे का ये दूसरा ओवर लेकर गेंदबाजी के ऊपर लालू बद्री। कुछ इस प्रकार फील्डिंग की सजावट की गई है। विकेट कीपर हिनल गरासिया की ओर से deep point, deep cover boundary line के ऊपर, लॉन्ग ऑफ़ बाउंड्री लाइन के ऊपर, wide is long on, deep mid wicket और स्क्वायर लेग। कट स्ट्रोक खेला बल्लेबाज ने इस बार पॉइंट के ऊपर अच्छी फील्डिंग अल्पेश बिलपुड़ी की ओर से थ्रो दिया जाए तब तक कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। डॉट गेंद, बिंदे गेंद काउंट की जाएगी स्कोर कार्ड के ऊपर। 11 रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये तीसरा ओवर जारी। Right arm over the wicket road end की ओर से हल्के हाथों से खेला हुआ स्ट्रोक, वहाँ पर ज़मीन के समांतर गेंद चली गई सीधे स्क्वायर लेग बाउंड्री लाइन के ऊपर। इनसाइड आउट स्ट्रोक खेलना चाहते थे, हवा में खड़ी हो गई है। क्या ड्रॉप हुआ शायद। चंद्रेश थोराट है टिप कवर बाउंड्री लाइन के ऊपर। प्रयास ज़रूर किया था वहाँ पर, सही पोजीशन नहीं बना पाए। एक मौका ज़रूर मिला अब रईस कादरी को। तेरह रन टीम का स्कोर है, एक विकेट के नुकसान के ऊपर। इस बीच लालू बद्री बॉलिंग लाइन के ऊपर ऊँचा लगाना चाहते थे, पूरी तरीके से बल्ले पर सजा नहीं पाए। गेंद चली गई सीधे विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। पारी का ये तीसरा ओवर जारी, तेरह रन स्कोर कार्ड के ऊपर।
रिवर्स स्ट्रोक खेलना चाहते थे, इस बार पूरी तरीके से बीट हुए। गेंद चली गई सीधे विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। डॉट गेंद। नफीतुली गेंदबाजी का प्रदर्शन बीच मैदान के ऊपर। लालू बद्री अपने कोटे का ये दूसरा ओवर कर रहे हैं। एक असर ये पाँच गेंद हो चुकी है, सिर्फ़ पाँच रन खर्च किया अभी तक। डाउन द लेग फाइट का इशारा इस बीच अंपायर्स की ओर से अतिरिक्त के साथ स्कोर आगे बढ़ेगा चौदह रन। एक विकेट के नुकसान के ऊपर मेन अंपायर्स के ऊपर लियो जॉन सर और स्ट्राइक अंपायर्स के ऊपर है सत्यम मिस्त्री सर। ऑफ़ साइड के ऊपर इस बार छेड़खानी करने का ज़रूर प्रयास किया गया था। गेंद चली गई सीधे विकेट कीपर के दस्तानों में। इस बीच तीन ओवर की समाप्ति के बाद चौदह रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। ये पहला सिक्सर। नुकसान के ऊपर।
ऑफ़ साइड से, ऑफ़ स्टंप से काफ़ी ज़्यादा बाहर वाइड करार दिया जाएगा। इस बीच अतिरिक्त रन काउंट किया जाएगा। स्कोर कार्ड के ऊपर अतिरिक्त रनों के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है। ट्वेंटी वन इक्कीस रन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर पारी का ये चौथा ओवर चलता हुआ। इस बार कट स्ट्रोक खेला है पॉइंट के ऊपर। फील्डर तैनात, गेंद को फील किया जाए अल्पेश की ओर से और थ्रो दिया जाए तब तक कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, डॉट गेंद। पारी का ये चौथा ओवर ट्वेंटी वन इक्कीस रन, ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर। भावेश यादव बॉलिंग लाइन के ऊपर। आगे निकलकर स्ट्रोक को खेलने का प्रयास, लॉन्ग ऑफ़ बाउंड्री लाइन के ऊपर फील्डर मौजूद। अच्छी फील्डिंग वहाँ पर विशाल बामने की ओर से। गेंद को फील करे और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है बाईस रन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये चौथा ओवर जारी। अब स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज नईम शेख। गली के ऊपर इस बार स्ट्रोक खेला है, रन आउट का खतरा मगर सुरक्षित क्रीज में मौजूद। काफ़ी अच्छी रनिंग बिटवीन द विकेट वहाँ पर दोनों बल्लेबाज के बीच। एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है तेईस रन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये चौथा ओवर जारी। रिवर्सिव स्ट्रोक को खेलना चाहते थे इस बार। हल्की सी अपील ज़रूर की गई थी वहाँ पर भावेश यादव की ओर से। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, डॉट गेंद। टीम का स्कोर अभी भी रुका हुआ पारी के ये चौथे ओवर में तेईस रन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर।
शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर दीव डिमर फील्डिंग कर रहे हैं। शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर थर्टी आठ सर्कल के अंदर Dipen Rathod. Deep mid wicket के ऊपर एक खिलाड़ी। वाइड इज़ लॉन्ग ऑन और लॉन्ग ऑफ़ बाउंड्री लाइन के ऊपर। इस बार शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर स्ट्रोक खेला, गेंद चल गई सीधे सीमा रेखा की और वन बाउंस के बाद चार रन। और इस बीच टाइम आउट। गेंदबाजी के ऊपर शंभू अपने गोटे का पहला ओवर लेकर टीम की ओर से, पांचवा ओवर लेकर रोड एंड की ओर से। रिवर्सिव स्ट्रोक खेलना चाहते थे वहाँ पर। तो इस बीच ट्वेंटी नाइन उनतीस, एक विकेट के नुकसान के ऊपर पारी का ये पांचवा ओवर। शंभू बॉलिंग लाइन के ऊपर तैयार। बैठक शॉट लगाना चाहते थे, पूरी तरीके से बल्ले पर सजा नहीं पाए, गेंद चली गई सीधे गली के ऊपर। लेग बाई का इशारा अंपायर सर की ओर से। तो इस बीच अतिरिक्त रन काउंट किया जाएगा। तीस रन स्कोर कार्ड के ऊपर पारी का ये पांचवा ओवर जारी।
इस बीच गेंद चली गई सीमा रेखा के बाहर। छह रन के लिए।
દૂર ઊભા રહેજો, કેમ કે વરસાદ પડેલો છે એટલે કરંટ ઉતરવાની સંભાવના છે, તો થોડું દૂર ઊભા રહેજો ટાવરથી.
थर्टी सिक्स रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर पारी का ये पांचों ओवर जारी। शंभू राठौड़ बॉलिंग लाइन के ऊपर तैयार रोड एंड की ओर से छोटा सा रन लेकर right arm over the wicket गेंद करेंगे। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज रईस कादरी। इनसाइड आउट इस बार स्ट्रोक खेला है। डी पॉइंट बाउंड्री लाइन के ऊपर कोई खिलाड़ी मौजूद नहीं। गेंद गई सीमा रेखा के बाहर छह रन के लिए। दो गेंदों के ऊपर दो सिक्सर।
बढ़ता हुआ 42 बयालीस रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये पांचवा ओवर। याकूब भाई पटेल साइड स्क्रीन के ऊपर। ऑफ स्टंप से काफी ज्यादा बाहर। इस बार वाइड करार दिया जाएगा। अतिरिक्त एक रन काउंट किया जाएगा स्कोर कार्ड के ऊपर। अतिरिक्त रनों के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुंचा है 43, तैतालीस रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। डाउन ग्राउंड इस बार स्ट्रोक को खेला बल्लेबाज ने। पहला रन काफी तेजी के साथ लिया। हल्की सी मिसफील्डिंग जरूर हुई लेकिन एक ही रन से संतुष्ट होना पड़ेगा दोनों बल्लेबाज को। ओवर की समाप्ति, पांच ओवर की समाप्ति के बाद 44 रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन। छठा ओवर लेकर गेंदबाजी के ऊपर अल्पेश ने दूर वाले छोर से गेंदबाजी की जिम्मेदारी संभाल रखी है। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज रईस कादरी सत्रह गेंदों के ऊपर अट्ठाईस रन बनाकर बल्लेबाजी करते हुए। शॉर्ट गेंद जरूर थी, इस बार बल्ले के स्टिकर के ऊपर लगी गेंद चली गई सीधे शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर। दीपेन गेंद को फील करे तब तक कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। इस बार बैकवर्ड पॉइंट के ऊपर कट स्ट्रोक खेला है बल्लेबाज ने, कोई मौका नहीं वहां पर। फील्डर जरूर था डीप कवर बाउंड्री लाइन के ऊपर लेकिन गेंद चली गई सीधे सीमा रेखा के बाहर चार रन के लिए। इसी चौके के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 48 रन।
बल्ले का अंदरूनी हिस्सा ज़रूर लिया था वहाँ पर। वन बाउंस के बाद गेंद पहुँची विकेट कीपर हिनल गरासिया के दस्तानों में, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। डॉट गेंद, पारी का ये छठा ओवर 48 रन स्कोर कार्ड के ऊपर। लॉन्ग ऑफ़ के ऊपर। अच्छा कैच वहाँ पर, अपर हैंड कैच लिया। लॉन्ग ऑफ़ बाउंड्री लाइन के ऊपर रईस कादरी यहाँ पर कैच आउट होकर पवेलियन के उठा वाला ये दूसरा झटका। कट स्ट्रोक खेला इस बार पॉइंट के ऊपर खिलाड़ी है। गेंद को फील किया जाए चंद्रेश थोराट की ओर से। काफ़ी खराब थ्रो। एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 49 रन स्कोर कार्ड के ऊपर। इस बार सामने की तरफ़ गेंदबाज के सर के ऊपर से छह रन। तो इस बीच इसी छह रनों के साथ welcome 50 cheer of the 50 Thakar rocks Prateek eleven ने अपने 50 रन पूरे किए और टीम का स्कोर जा पहुँचा है 55 रन, दो विकेट के नुकसान के ऊपर छह ओवर की समाप्ति के बाद।
अच्छा catch wide is long on boundary line के ऊपर भावेश यादव। विकेट का सिलसिला यहाँ पर चलता हुआ के राहिर कैच आउट होकर पवेलियन की ओर आ रहे हैं। 55 पचपन रन, तीन विकेट के नुकसान के ऊपर नए बल्लेबाज युवराज सोलंकी। गेंदबाजी के ऊपर शंभू राठौड़। ज़मीन के समांतर स्ट्रोक को खेला है इस बार लॉन्ग बैरियर पोजीशन के ऊपर wide is long on boundary line के ऊपर गेंद को फील किया जाए और थ्रो दिया जाए, तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है 56 रन। पारी का ये सातवां ओवर जारी। ऊँचा लगाना चाहते थे इस बार, पूरी तरीके से बीट हुए। गेंद गई सीधे विकेट कीपर के दस्तानों में।
शॉर्ट गेंद ज़रूर थी वहाँ पर, गेंद चली गई सीधे शॉर्ट थर्डमैन के ऊपर, गेंद को फील किया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है 57 रन। पारी का ये सातवां ओवर तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। इस बार डीप पॉइंट बाउंड्री लाइन के ऊपर गेंद चली गई, फील्डर मौजूद वहाँ पर, गेंद को फील किया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ। रिवर्सिव स्ट्रोक खेलना चाहते थे इस बार। ओवर की समाप्ति, सात ओवर की समाप्ति के बाद 58 रन स्कोर कार्ड के ऊपर, तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। गेंदबाजी के ऊपर अल्पेश, आखिरी छह गेंदें बची हुई है। बल्ले का ऊपरी हिस्सा ज़रूर लगा था वहाँ पर, शॉर्ट थर्डमैन के ऊपर गेंद चली गई। दीव डिमर एक अच्छे फील्डर माने जाते हैं, गेंद को फील किया जाए और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है 59 run. Long off boundary line के ऊपर खेला हुआ स्ट्रोक, गेंद को फील किया जाए, लॉन्ग ऑफ़ बाउंड्री लाइन के फील्डर शंभू की ओर से और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है सिक्सटी साठ रन स्कोर कार्ड के ऊपर। युवराज सोलंकी स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज, बॉलिंग लाइन के ऊपर अल्पेश। शॉर्ट गेंद ज़रूर थी, इस बार भरपूर फ़ायदा उठाया, स्क्वायर लेग बाउंड्री लाइन के ऊपर से गेंद को भेजा सीधे सीमा रेखा के बाहर। हवाई फायर युवराज सोलंकी के बल्ले से लगने वाला ये पहला सिक्सर।
के ऊपर फील्डर मौजूद। गेंद को फील किया जाए तब तक एक ही रन से संतुष्ट होना पड़ेगा दोनों बल्लेबाज को। तो इसी एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है सिक्सटी सेवन रन। बल्ले के स्टिकर के ऊपर लगी इस बार गेंद चली गई सीधे। फील्डर वहाँ पर मौजूद दूसरा रन लेते हुए रन आउट के रूप में ये विकेट। आखिरी ओवर की आखिरी गेंद शेष नए बल्लेबाज के लिए। टीम का स्कोर है 68 रन, चार विकेट के नुकसान के ऊपर। बॉलिंग लाइन के ऊपर तैयार बल गुडलैंड स्पॉट के ऊपर टप्पा खाने के बाद गेंद पहुँची सीधे विकेट कीपर के दस्तानों में। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, डॉट गेंद। तो यहाँ से अब 68 रन बने स्कोर कार्ड के ऊपर। जीतने के लिए 69 रन बनाने हैं निर्धारित आठ ओवर में। ओम स्ट्राइकर्स को यह मुकाबला अगर जीतना है तो 69 रन बनाने हैं निर्धारित आठ ओवर में।
તમારું પણ હાર્દિક સ્વાગત છે. મેહુલભાઈ રબારી, તમારું પણ હાર્દિક સ્વાગત છે.
जयदीप बारसोल अभी तक नाराज। 69 रन बनाने हैं निर्धारित आठ ओवर में इस मुकाबले को जीतने के लिए। दोनों प्रारंभिक बल्लेबाज आ चुके हैं विकेट के ऊपर, हिनल गरासिया और लालू बद्री। स्ट्राइक के ऊपर है लालू बद्री और नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर हिनल गरासिया। गेंदबाजी के ऊपर गेंदबाजी की ज़िम्मेदारी सुभाष ने संभाल रखी है। पारी का ये प्रारंभिक ओवर। पहले ओवर की पहली गेंद बल्लेबाज लालू बद्री के लिए। क्रॉस द लाइन खेलना चाहते थे, इस बार बल्ला चलाया ज़रूर था वहाँ पर गेंद और बल्ले का कोई संपर्क नहीं। बल्लेबाज के लिए डीप मिड विकेट और स्क्वायर लेग बाउंड्री लाइन के ऊपर है। शिवाहिर फील्डिंग करे deep mid wicket boundary line के ऊपर। Dharmesh Bakshi square leg boundary line के ऊपर। ऑफ़ स्टंप से गुजरती हुई गेंद चली गई सीधे विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, डॉट गेंद। सीधे बल्ले से इस बार स्ट्रोक को खेला वहाँ पर मिडॉन से गुजरती हुई गेंद हल्की सी मिसफील्डिंग ज़रूर हुई, लेकिन एक ही रन से संतुष्ट होना पड़ेगा। अपना खाता खोला यहाँ पर लालू बद्री ने। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज हिनल गरासिया। फुल टॉस गेंद, इस बार गेंद चली गई सीधे स्क्वायर लेग बाउंड्री लाइन के ऊपर से। वन बाउंस के बाद चार रन।
सिक्सर लगाएँगे तो हर एक सिक्सर के ऊपर पाँच सौ एक रुपया प्रियांक भाई की ओर से। हवा में गेंद ज़रूर थी इस बार। विकेट कीपर बीट हुए केयूर आहिर। टीम का स्कोर इस बीच जा पहुँचा है पाँच रन। हर एक सिक्सर के ऊपर पाँच सौ एक रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा प्रियांक भाई की ओर से हिनल गरासिया के लिए। क्रॉस द लाइन खेलना चाहते थे, इस बार गेंद चली गई सीधे विकेट कीपर के दस्तानों में। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। एक ओवर की समाप्ति के बाद पाँच रन। पहले दो ओवर सर्कल पावर प्ले, नौ खिलाड़ी सर्कल के अंदर, दो खिलाड़ी सर्कल के बाहर। पारी का पहला ओवर समाप्त होता हुआ ओम स्ट्राइकर्स का स्कोर जा पहुँचा है पाँच रन। अब बल्लेबाज लालू बद्री के लिए अगर बात की जाए तो स्क्वायर लेग बाउंड्री लाइन के ऊपर धर्मेश बख्शी को शामिल किया गया है। Wide is long on boundary line के ऊपर प्रणव आहिर फील्डिंग कर रहे हैं। Wide is long on long on boundary line के ऊपर गेंदबाजी के ऊपर रईस कादरी दूर वाले छोर से शॉर्ट इस थर्ड मैन के ऊपर केयूर आहिर, शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर एक खिलाड़ी को शामिल किया गया है। कमलेश गली के ऊपर युवराज सोलंकी पॉइंट के ऊपर एक्स्ट्रा कवर के ऊपर प्रेम फील्डिंग कर रहे हैं मिड ऑफ़ के ऊपर। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज Lalu Badri. Cross the line खेलना चाहते थे इस बार, गेंद चली गई सीधे वहीं पर रह गई, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। छह रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है डबल अंकों में ग्यारह रन। ओम स्ट्राइकर्स ओम स्ट्राइकर्स के बल्लेबाज के लिए इनाम का अनाउंसमेंट किया जा रहा है। पप्पू भाई की ओर से हर एक सिक्सर के ऊपर पाँच सौ एक रुपये का नकद पुरस्कार दिया जाएगा लालू बद्री और हिनल गरासिया के लिए। और हिनल गरासिया अगर सिक्सर लगाएँगे तो हर एक सिक्सर के ऊपर प्रियांक भाई पटेल की ओर से भी पाँच सौ एक रुपये का नकद पुरस्कार। रईस कादरी बॉलिंग लाइन के ऊपर दूर वाले छोर से। इस बार एक और डीप मिड विकेट के ऊपर से huge and high maximum out of park, गेंद चली गई सीमा रेखा के बाहर छह रन के लिए। रनों के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है सत्रह रन। पारी का ये दूसरा ओवर चल रहा है। यहाँ पर जो भी इस मुकाबले को देख रहा है बता देता हूँ, open tennis cricket tournament Unai cricket ground के ऊपर लालू बद्री की ओर से सत्तर रनों की पारी खेली गई थी। बहुत ही आक्रामक मोड में बल्लेबाजी की, की गई थी उनाई क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर। उसी पारी को आज दोहराने का जरूर प्रयास करेंगे। सत्रह रन स्कोर कार्ड के ऊपर पारी का ये दूसरा ओवर चलता हुआ। पावर प्ले का भरपूर फायदा उठाते हुए दोनों बल्लेबाज। फिलहाल रईस कादरी बॉलिंग लाइन के ऊपर दूर वाले छोर से। जमीन के सहारे इस बार स्ट्रोक को खेला, फील्डर मौजूद वहाँ पर मिडॉन के ऊपर हल्की सी मिस फील्डिंग जरूर हुई। एक रन आसानी के साथ पूरा करेंगे दोनों बल्लेबाज। इसी एक रनों के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है अठारह रन। पारी का ये दूसरा ओवर जारी। रईस कादरी बॉलिंग लाइन के ऊपर, स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज हिनल गरासिया। सामने की तरफ इस बार लॉन्ग ऑफ के ऊपर से गेंद चली गई सीधे सीमा रेखा की ओर। वन बाउंस के बाद चार रन, ट्वेंटी टू बाईस रन पारी के ये दूसरे ओवर में। काफी महँगा ओवर रहा है। पावर प्ले के जरिए से अगर इस बात की जाए तो सत्रह रन अभी तक खर्च किए हैं गेंदबाज रईस कादरी ने। इस बार एक और हवा में गेंद जरूर है लॉन्ग ऑफ बाउंड्री लाइन के ऊपर गेंद गई सीधे सीमा रेखा की ओर। Waiting for the umpire signal. छह रन का इशारा। हिनल गरासिया के बल्ले से लगने वाला ये पहला सिक्सर और टीम का स्कोर इस बीच जा पहुँचा है अट्ठाईस रन दो ओवर की समाप्ति के बाद। दो ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर जा पहुँचा है अट्ठाईस रन।
इस बीच 28 रन स्कोर कार्ड के ऊपर दो ओवर की समाप्ति के बाद।
એ હારીયો લાડકી હા બિયર મંગાવે. એ હારીયો લાડકી એ બિયર મંગાવે.
तो इस बीच दो ओवर की समाप्ति के बाद अट्ठाईस रन स्कोर कार्ड के ऊपर पिछला ओवर महँगा ज़रूर रहा, उसके बाद अब गेंदबाजी के ऊपर सुभाष को शामिल किया जा रहा है कप्तान की ओर से। इस बार फील्डर मौजूद है, अच्छी फील्डिंग शिव आहिर की ओर से deep mid wicket boundary line के ऊपर गेंद को फील्ड किया गया और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है ट्वेंटी नाइन उनतीस रन। पारी का ये तीसरा ओवर चलता हुआ। फुल टॉस गेंद इस बार ज़मीन के सारे स्ट्रोक को खेला, गेंद चली गई सीधे स्क्वायर लेग बाउंड्री लाइन के ऊपर प्रणव आहिर की ओर से गेंद को फील किया और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है तीस रन। हिनल गरासिया अगर सिक्सर लगाएँगे तो हर एक सिक्सर के ऊपर एक हज़ार एक रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा पंकज भाई पप्पू की ओर से। डाउन द ग्राउंड इस बार स्ट्रोक को खेला डीप कवर बाउंड्री लाइन के ऊपर फील्डर मौजूद, गेंद को फील किया जाए और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है थर्टी वन इकतीस रन। पारी का ये तीसरा ओवर चलता हुआ। इस बीच हवा में गेंद, मौका मिला है, क्या ड्रॉप हुआ वहाँ पर, एक रन आसानी के साथ पूरा किया, इसी एक रन के साथ स्कोर जा पहुँचा है बत्तीस रन।
इस बार लॉन्ग ऑन के ऊपर से use and high maximum commentary box की ओर आती हुई गेंद। लालू बद्री के बल्ले से लगने वाला ये तीसरा सिक्सर। आक्रामक मोड में बल्लेबाजी करते हुए बल्लेबाज लालू। बनाकर हिनल गरासिया बल्लेबाजी करे और सात गेंदों के ऊपर इस बार हल्के हाथों से ड्राइव किया, वहां पर गेंद चली गई सीधे लॉन्ग ऑफ के ऊपर। गेंद को फील किया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुंचा है उनचालीस रन। ओवर की समाप्ति। पर तीस रन चाहिए। हिनल गरासिया पप्पू भाई की ओर से हर एक सिक्सर के ऊपर एक हजार रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा। उनचालीस रन स्कोर कार्ड के ऊपर। पारी का ये चौथा ओवर गेंदबाजी के ऊपर धर्मेश बख्शी। चार गेंदों के ऊपर चार विकेट लिए थे कल लीग मुकाबले में। कुछ करतब करना होगा आज। धर्मेश बख्शी दूर वाले छोर से। लेग स्टंप के ऊपर गेंद जरूर थी, वहां पर पूरी तरीके से बल्ले पर सजा नहीं पाई। गेंद चली गई सीधे विकेट कीपर के दस्तानों में। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। डॉट गेंद, बिंदी गेंद काउंट की जाएगी। तेईस रन बनाकर बल्लेबाजी करते हुए बल्लेबाज लालू। पॉइंट के ऊपर कमलेश। इस बार बल्ले का ऊपरी हिस्सा जरूर है, नीचे खिलाड़ी है हसनैन। अच्छा कैच, विकेट का पतन होता हुआ धर्मेश बख्शी को मिलने वाली पहली सफलता और ओम स्ट्राइकर्स को लगने वाला यह पहला झटका। लालू बद्री आउट होकर पवेलियन की ओर।
बल्लेबाज के रूप में इस बीच शंभू राठौड़ ने प्रस्थान किया है विकेट के ऊपर। स्कोर की बात की जाए तो पारी का ये चौथा ओवर चलता हुआ उनचालीस रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। नॉकआउट मुकाबला चलता हुआ दोनों ही टीम के लिए काफी महत्वपूर्ण मुकाबला ये। राइट आर्म ओवर द विकेट. इस बार गेंद चली गई सीधे स्क्वायर लेग बाउंड्री लाइन के ऊपर से। वन बाउंस के बाद सीमा रेखा के बाहर चार रन। इस बीच जमीन के सारे स्ट्रोक को खेला, वहां पर फील्डर मौजूद लॉन्ग ऑफ बाउंड्री लाइन के ऊपर। 44 रन स्कोर कार्ड के ऊपर। 45 रन स्कोर कार्ड के ऊपर।
पप्पू भाई की ओर से हर एक सिक्सर के ऊपर शंभू के लिए दो सौ रुपए का इनाम। इस बार उड़ाया डीप मिड विकेट के ऊपर पांच सौ रुपए का इनाम। लेकिन लालच बहुत बड़ी चीज है, विकेट का पतन होता हुआ यहाँ पर मिलने वाली है दूसरी सफलता धर्मेश बख्शी को। टाइम आउट। नए बल्लेबाज अल्पेश बिलपुड़ी। चौबीस गेंदों के ऊपर चौबीस रन चाहिए। गेंदबाजी के ऊपर नईम।
रविराज सिंह परमार अपने बीच उपस्थित है, उनका हार्दिक स्वागत है। वीआईपी डाइस के ऊपर आ जाए। उनके साथ गौरांग गज्जर। 46 रन, छियालीस रन, पारी का ये पांचवा ओवर चलता हुआ। और साइड स्क्रीन के ऊपर ओम। बारसोल का भविष्य जयदीप बारसोल के साथ। लेफ्ट हैंड बल्लेबाज, बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी, चारों खाने चित कर देने वाली गेंद थी, चली गई विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, डॉट गेंद। 46 रन टीम का स्कोर अभी भी रुका हुआ, पारी का ये पांचवा ओवर चलता हुआ। सिंगल के लिए सिली ओवर के ऊपर केयूर आहिर खड़े हैं। हल्की सी अपील, उसका ज्यादा विश्वास कम, इस बार वाइड करार दिया जाएगा। अतिरिक्त एक रन काउंट किया जाएगा स्कोर कार्ड के ऊपर। 47 रन, स्कोर आगे बढ़ता हुआ।
और सीधा हाथों में वहां पर लगने वाला तीसरा झटका है। कुछ बहुत ही बढ़िया कप्तानी वहां पर। न्यू बैट्समैन विशाल बामने।
ओम स्ट्राइकर के बल्लेबाजों के ऊपर इनाम लगा जा रहा है। वहाँ पर विशाल बामने के हर एक छक्के के ऊपर पाँच सौ रुपये का नकद इनाम पप्पू भाई की ओर से। बहुत ही बढ़िया वहाँ पर हल्के हाथ से खेल दिया एक रन के लिए वहाँ पर। एक रन के साथ स्कोर जा पहुँचा है 48 रन। पारी का ये पांचवा ओवर। अगली गेंद गेंदबाज। ऊँचा लगा है वहाँ पर प्रणव मौजूद और कोई गलती नहीं वहाँ पर बड़ी विकेट। बहुत ही बड़ा झटका यहाँ पर। बची है जीत के लिए 22 रन चाहिए। 21 सॉरी। पेन राठौड़ ने यहाँ पर प्रस्थान किया है।
स्कोर जा पहुंचा है 48 run, loss of four wicket. अब जीत के लिए 18 गेंदों के ऊपर 21 रन चाहिए। अठारह चेंडू आणि इक्कीस धावा।
पाँच ओवर की समाप्ति के बाद इस बीच टीम का स्कोर है 48 अड़तालीस रन। आने वाली अठारह गेंदों के ऊपर 21 रनों की ज़रूरत। गेंदबाजी के ऊपर धर्मेश बख्शी ने गेंदबाजी की ज़िम्मेदारी संभाल रखी है। स्ट्राइक के ऊपर है बल्लेबाज विशाल बामने। फुल टॉस गेंद ज़रूर थी इस बार ज़मीन के समानांतर स्ट्रोक को खेला है। लॉन्ग ऑफ़ बाउंड्री लाइन के ऊपर, लॉन्ग बैरियर पोजीशन के ऊपर प्रणव आहिर की ओर से गेंद को फील्ड किया जाए और थ्रो दिया जाए, तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है 49 रन। आने वाली सत्रह गेंदों के ऊपर 20 रनों की ज़रूरत। दोनों ही टीमों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण मुकाबला चलता हुआ बीच मैदान में। धर्मेश बख्शी दूर वाले छोर से स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज दीपेन। डॉट गेंद गुड लेंथ स्पॉट के ऊपर टप्पा खाने के बाद गेंद ने फैसला कर लिया था विकेट कीपर के दस्तान में जाने का। सटीक लेंथ और लाइन के साथ गेंदबाजी करते हुए गेंदबाज। यहाँ से जो भी जीतेगा उसका सफ़र आगे बढ़ेगा और जो भी हारेगा उसका सफ़र यहीं पर रुक जाएगा और जो भी जीतेगा वो खेलेगा क्वालिफायर राउंड टू जलाराम कृपा के साथ।
धर्मेश बक्सी दूर वाले छोर से। इस बार हल्की सी आवाज़ ज़रूर आई है और जी हाँ विकेट का पतन होता हुआ लगने वाला ये पांचवा झटका। बहुत ही बेहतरीन कैच विकेट कीपर सुभाष की ओर से तिपेन आउट होकर पवेलियन की ओर। लगने वाला ये पांचवा झटका। आधी टीम पवेलियन लौट चुकी है होम स्ट्राइकर्स की। 49 के ऊपर टीम का स्कोर अभी भी रुका हुआ है। जीतने के लिए अभी भी 15 गेंदों के ऊपर 20 रनों की ज़रूरत। माली साहब यहाँ पर उपस्थित है, उनका भी हार्दिक स्वागत है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से है। विकेट के ऊपर एक हज़ार एक रुपए का नकद पुरस्कार धर्मेश बख्शी के लिए। नए बल्लेबाज भावेश जादव। कलाइयों के सहारे मोड़ा इस बार गेंद चली गई सीधे शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर गेंद को फील किया जाए, हसनैन की ओर से और थ्रो दिया जाए, तब तक एक रन के साथ चीयर ऑफ़ द फिफ्टी, पचास रन पूरे किए होम स्ट्राइकर्स ने। जीतने के लिए उन्नीस रन, बाकी बची हुई चौदह गेंदों के ऊपर। कल्पेश भाई भानुशाली, आइए आपका स्वागत है। बॉलिंग लाइन के ऊपर धर्मेश बख्शी, दूर वाले छोर से। कट स्ट्रोक खेला इस बार पॉइंट के ऊपर फील्डर है, साथ ही स्कोरर, हल्की सी अपील। एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ेगा। 51 इक्यावन रन, पाँच विकेट के नुकसान के ऊपर पारी का ये छठा ओवर चलता हुआ। तेरह गेंदों के ऊपर अठारह रन चाहिए। नफीदुली गेंदबाजी, एक असर ये पाँच गेंद कर चुके हैं धर्मेश पटेल, बख्शी, नौ रन खर्च किए और तीन विकेट।
स्ट्राइक के ऊपर भावेश यादव, बॉलिंग लाइन के ऊपर धर्मेश। इस बार ऊँचा लगाया, नीचे खिलाड़ी है कैचिंग पोजीशन के ऊपर शिवाहिर। वन बाउंस के बाद गेंद को फील करे और थ्रो दिया जाए, तब तक एक ही रन से संतुष्ट होना पड़ेगा दोनों बल्लेबाज को। तो इस बीच ओवर की समाप्ति और छह ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर है 52 रन। अब जीतने के लिए 17 रन चाहिए अभी भी आने वाली 12 गेंदों के ऊपर। जल्द ज्यादा वक्त ना लिया जाए। 12 गेंदों के ऊपर जीतने के लिए अभी भी 17 रनों की जरूरत। 52 स्कोर कार्ड के ऊपर बावन रन, पाँच विकेट के नुकसान के ऊपर। गेंदबाजी के ऊपर वार्म अप करते हुए रईस कादरी, यानी कि अब अपने कोटे का दूसरा ओवर टीम की ओर से सातवां ओवर लेकर गेंदबाजी के ऊपर रईस कादरी ने गेंदबाजी की जिम्मेदारी संभाल रखी है। पारी का जब प्रारंभिक ओवर किया था रईस कादरी ने तो तेईस रन खर्च किए थे। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज भावेश यादव। फील्डिंग की बात की जाए तो इस बीच एक्स्ट्रा कवर यानी कि सिली कवर को थोड़ा नजदीक फील्डिंग के लिए रखा गया है। केयूर आहिर फील्डिंग कर रहे हैं थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर। Wide is long on, long off, deep cover boundary line के ऊपर Prem Patel, long off boundary line के ऊपर Dharmesh Bakshi, wide is long on के ऊपर नईम और deep mid wicket boundary line के ऊपर शिवाहिर। वाइड यॉर्कर जिसको कहा जाना चाहिए, पेस का इस्तेमाल किया गया वहाँ पर गेंदबाज की ओर से। वाइड यॉर्कर, ये अच्छी लेंथ है गेंदबाज की ओर से। डॉट गेंद, 52 रन स्कोर कार्ड के ऊपर, पाँच विकेट के नुकसान के ऊपर।
Right arm over the wicket, काफी लंबा रन ब्रेकर रोड है इनकी ओर से रईस कादरी। बल्ले का अंदरूनी हिस्सा और विकेट कीपर का सहारा मिला। विकेट यहाँ पर विकेट नंबर छठा मिलने वाली पहली सफलता गेंदबाज रईस कादरी के नाम। डीजे। एक रुपए का नकद पुरस्कार यहाँ पर दिया गया है इस विकेट के लिए जो रईस कादरी ने विकेट ली है। कमेंट्री बॉक्स में इनाम आ चुका है, सिक्सर के ऊपर भी इनाम है। विशाल बामने अगर सिक्सर लगाएंगे तो पप्पू भाई की ओर से हर एक सिक्सर के ऊपर एक हजार एक रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा। चंद्रेश थोराट नए बल्लेबाज। चंद्रेश थोराट अगर सिक्सर लगाएंगे तो हर एक सिक्सर के ऊपर एक हजार एक रुपए का इनाम पप्पू भाई की ओर से। विकेट के लिए इनाम आ चुका है। रईस कादरी को मिलने वाली पहली सफलता। धर्मपुर एक्सप्रेस के नाम से जाने जाते हैं गेंदबाज। फिलहाल रोड एंड की ओर से स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज चंद्रेश थोराट सामना करने के लिए तैयार। कष्टों के लिए बल्लेबाज ने पॉइंट के ऊपर इस बार गेंद चली गई सीधे बैकवर्ड पॉइंट बाउंड्री लाइन के ऊपर। दूसरा रन देते हुए रन आउट का खतरा, मगर सुरक्षित क्रीज में मौजूद दो रन आसानी के साथ पूरे किए। तो इसी दो रनों के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुंचा है 54 रन छह विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये सातवां ओवर चलता हुआ। तो इस बीच नफीतोली गेंदबाजी का प्रदर्शन अभी तक दो रन खर्च किए हैं। नौ गेंदों के ऊपर पंद्रह रन चाहिए अभी भी जीतने के लिए। टीम का स्कोर है 54 रन छह विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये सातवां ओवर चंद्र थोड़ा स्ट्राइक के ऊपर। वाइड यॉर्कर जिसको कहा जाना चाहिए। नफीदुली गेंदबाजी काफी पेस का इस्तेमाल किया जा रहा है गेंदबाज रईस कादरी की ओर से। जिस प्रकार से जाने जाते हैं गेंदबाजी के ऊपर उसी प्रकार की गेंदबाजी करते हुए फिलहाल कुछ मशवरा जरूर हो रहा है विशाल बामने और चंद्रेश थोराट एक अच्छे बल्लेबाज माने जाते हैं। विशाल बामने नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर है। जीतने के लिए अभी भी पंद्रह रन चाहिए। 54 स्कोर रुका हुआ है चौपन रन छह विकेट के नुकसान के ऊपर। बॉलिंग लाइन के ऊपर राइट आर्म और द विकेट.
बल्ले का अंदरूनी हिस्सा इस बार गली के ऊपर गेंद चली गई, फील्डर मौजूद वहाँ पर गेंद को फील करे तब तक एक ही रन से संतुष्ट होना पड़ेगा। तो इसी एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है 55 रन, छह विकेट के नुकसान के ऊपर, सात गेंदों के ऊपर चौदह रन। बहुत ही नफीतुली गेंदबाजी अभी तक, खूबसूरत गेंदबाजी का प्रदर्शन रईस कादरी की ओर से। सिर्फ तीन रन खर्च किए अभी तक। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज विशाल बामने। सिक्सर लगाएँगे तो एक हजार एक रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा पप्पू भाई की ओर से। और इस गेंद के ऊपर अगर विकेट लेते हैं रईस तो पांच सौ एक रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा किरण भाई आहिर की ओर से रईस कादरी के लिए। एक इनाम आ चुका है और सिक्सर के ऊपर भी इनाम है, विकेट के ऊपर भी इनाम। यहाँ मान भी मिलेगा और सम्मान भी मिलेगा। इस बार ऑफ स्टंप से गुजरती हुई गेंद, डॉट गेंद, विकेट कीपर के दस्तानों में कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। हर्षिल भाई आहिर की ओर से भी एक हजार एक रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा विकेट के ऊपर। फिलहाल यहाँ पर ओवर की समाप्ति, छह गेंद चौदह रन चाहिए, छह गेंद के ऊपर चौदह रन। काफी रोमांचक मुकाबला, छह गेंदों के ऊपर अभी भी जीतने के लिए चौपन रन, चौदह रनों की जरूरत, फिफ्टी फाइव पचपन रन स्कोर कार्ड के ऊपर। दोनों ही बल्लेबाजों के लिए इनाम का अनाउंसमेंट किया है। हर एक सिक्सर के ऊपर पप्पू भाई की ओर से एक हजार एक रुपया, गेंदबाजी के ऊपर नईम, विकेट के ऊपर भी पांच सौ एक रुपए का इनाम किरण भाई आहिर की ओर से। हर्षिल भाई की ओर से भी एक हजार एक रुपए का नकद पुरस्कार। फिलहाल right arm over the wicket Naeem bowling line के ऊपर। जमीन के सारे स्ट्रोक को खेला, लॉन्ग बैरियर पोजीशन के ऊपर, लॉन्ग ऑफ बाउंड्री लाइन के ऊपर गेंद को फील किया जाए प्रणव आहिर की ओर से और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन। अब स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज विशाल बामने। टेनिस क्रिकेट की अगर बात की जाए तो एक बहुत बड़ा नाम है, कुछ करतब दिखाने का मौका आज बल्लेबाज के ऊपर। 56 रन, पांच गेंदों के ऊपर तेरह रन।
चौबीस गेंदों के ऊपर चौबीस रन चाहिए थे। समीकरण बदल चुका है अब। पाँच गेंदों के ऊपर तेरह रन। अभी यहाँ पर जो गेंदबाजी की बात की जाए तो पूरा ये समीकरण बदला हुआ धर्मेश बख्शी की ओवर में और रईस कादरी की ओवर में। नहीं, बॉलिंग लाइन के ऊपर तैयार, दूर वाले छोड़ से स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज विशाल। हेलीकॉप्टर उड़ाना चाहते थे इस बार, गेंद चली गई सीधे सीमा रेखा के बाहर। छह रन, छह रन का इशारा इस बीच अंपायर की ओर से। चार गेंदों के ऊपर सात रन। सिक्सर का इनाम आ चुका है पप्पू भाई की ओर से एक हजार रुपया। स्कोर आगे बढ़ता हुआ सिक्सटी टू बासठ रन छह विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का यह आखिरी ओवर चलता हुआ। तो विशाल बामने के बल्ले से लगने वाला पहला सिक्सर। ऐसे ही थोड़ी कहा जाता है विपरीत परिस्थितियों के बेताज बादशाह बल्लेबाजी के ऊपर है। एक सिक्सर लगा चुके हैं। अब जीतने के लिए चार गेंदों के ऊपर सात रन चाहिए। सिक्सटी टू बासठ रन छह विकेट के नुकसान के ऊपर पारी का यह आखिरी ओवर चलता हुआ। कुछ सलाह मशवरा चर्चा विचारणा जरूर चलती हुई वहां पर। काफी लेजेंड क्रिकेटर है धर्मेश बख्शी और रईस कादरी। रोमांचक मुकाबला, दिल की धड़कन तेज कर देने वाला मुकाबला चलता हुआ बीच मैदान के ऊपर। फिलहाल नहीं बॉलिंग लाइन के ऊपर तैयार दूर वाले छोर से। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज विशाल बामने सामना करने के लिए तैयार। डाउन द ग्राउंड इस बार जमीन के समानांतर स्ट्रोक हो रहा है। Wide is long on boundary line के ऊपर शिव आहिर है। अच्छी फील्डिंग वहां पर। इस बार हल्की सी मिस फील्डिंग कमलेश की ओर से।
दो रन आसानी के साथ, तीन रन आसानी के साथ पूरे किए। काफी अच्छी रनिंग बिटवीन द विकेट बल्लेबाज के बीच। तो इसी तीन रनों के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुंचा है चार गेंदों के ऊपर, तीन गेंदों के ऊपर चार रन चाहिए अब। जो सिक्सर लगाया था विशाल बामने ने उसके एक हजार रुपये पप्पू भाई की ओर से यहाँ पर जमा हो चुके हैं और लालू बद्री ने जो सिक्सर लगाया था उसके भी एक हजार रुपये यहाँ पर जमा हो चुके हैं। मैच खत्म हो जाने के बाद आप ले लीजिएगा। रोमांचक मुकाबला फिलहाल तीन गेंदों के ऊपर चार रन चाहिए। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज चंद्रेश थोराट सामना करने के लिए तैयार। अच्छा कैच वहां पर गेंद ट्रैवल नहीं कर पाई और wide is long boundary line के ऊपर धर्मेश बख्शी की ओर से अच्छा कैच, विकेट का पतन होता हुआ। नए बल्लेबाज सेफ दाऊदी ने प्रस्थान किया है विकेट के ऊपर जीतने के लिए अभी भी दो गेंदों के ऊपर चार रनों की जरूरत। एक मिनट अंपायर सर, रुका, खेल रुकाया जाए।
मुकाबला टाई होगा तो सुपर ओवर खेला जाएगा। डिसीजन लिया गया है आयोजक की ओर से। दो गेंदों के ऊपर चार रन चाहिए। पूरे ग्राउंड में चारों ओर फोक की वजह से थोड़ी सी फील्डिंग में दिक्कत आ रही है। गेंद चली गई इस बार शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर से सीमा रेखा के बाहर चार रन, नो बॉल और मुकाबला जीता ओम स्ट्राइकर्स ने। ओम स्ट्राइकर्स ने मुकाबला जीता है, सेमीफाइनल में प्रवेश किया है। Bad luck Thakar rocks Prateek eleven. मुकाबला जीता हुआ और अब मुकाबला खेला जाएगा जलाराम कृपा और ओम स्ट्राइकर्स के बीच में।